आज मैंने पूजा के सूखे फूलों से कुछ अलग ही बनाया है, जिससे घर की एनर्जी वापस आने वाली है, भूत प्रेत बाधा क्लेश ये सब नष्ट होने वाला है। और मार्केट से जो आप महंगे से भी महंगे Dhoopbatti लाओगे तब भी आपको ये खुशबू नहीं मिलेगी। जो भी आप डिप्रेशन के शिकार हो ना, तो सच में आप घर के बने Dhoopbatti को ज़रूर एक बार आप जो है जलाएं, सच में आपके जो दिमाग का डिप्रेशन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो आज मैं बहुत थोड़े से सामान से बनाऊंगी जो बहुत सस्ता होगा, साथ में बहुत आसान होगा बनाना। तो सबसे पहले ये हमारे पास जो पूजा के सूखे हुए फूल है, इसको हमने संभाल के रखा है और हमें हमेशा ही संभाल के रखती हूँ। मैंने बहुत सारे वीडियो इस तरह से शेयर किया है और मैं अक्सर यही बना के मतलब जलाती हूँ, कभी भी मार्केट से नहीं मंगाती, क्योंकि मार्केट के जो Dhoopbatti होते हैं ना, उसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं। उसमें केमिकल की जो खुशबू होती है वो हमारे वातावरण को दूषित करती है। आप अगर इन सब बचे खुचे सामानों से आप घर का Dhoopbatti बना रहे हो ना, तो सच में आपको एक मन में ना शांति का प्रतीक होगा जब इस Dhoopbatti को जलाएंगे। इतनी बढ़िया खुशबू आती है, बस थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो गाइस देखिए, हमने थोड़े से सूखे फूल लिए हैं और ये हमारे मंदिर का सूखा फूल है। तो मैंने क्या किया, इसको इस तरह से एक मिक्सर जार में निकाल लिया है और इसके जो धागे हैं ना, मैंने इसको हटा दिया। धागा बिल्कुल भी ना पीसे, क्योंकि इससे जो हमारे मतलब बहुत मतलब इसका जो धागा होता है, मतलब कपड़े की जो महक होती है, हमारे शरीर को नुकसानदायक होता है। तो देखिए, हमने धागा निकाल के सूखे फूल ले लिया है। अब इसमें क्या-क्या मिलाएंगे, तो चलिए गूगल, ये जो है एक पेड़ का गोंद होता है जो हमारे पूजा में यूज किया जाता है और इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है, इतनी नेचुरल होती है कि हम क्या ही बताएं। एकदम जैसे मतलब कि आप इसको जलाओगे ना तो मन में एक शांति का प्रतीक होगा। तो हमने यहाँ पे थोड़ा सा गूगल डाल लिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे लेंगे कपूर। कपूर हमारे घर के जितने भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो सब ख़त्म कर देती है, एक मन में पॉजिटिव वाइब्स लाती है। जो कपूर हमारे घर में हमेशा रहता है, पूजा के स्थान पे मैं हमेशा जलाती हूँ। तो यहाँ पे हमने कपूर ले लिया है, साथ में लिया है ये चंदन का पाउडर। जी हाँ गाइस, ये भी आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाता है। ये सब मैं हमेशा रखती हूँ क्योंकि जब भी मैं Dhoopbatti बनाती हूँ तो ये सब चीज़ें यूज करती हूँ। तो यहाँ पे हमने लाल चंदन का पाउडर ले लिया है। इसका लेप अगर चेहरे पे लगाएंगे ना, चेहरे के बहुत ठंडक प्रदान करेगा।
अब मैंने जो इंग्रेडिएंट्स लिया है बहुत ख़ास है गाइस, सबके घरों में होता है। अभी मैंने कुछ दिन पहले वीडियो शेयर किया था तुलसी के सूखी लकड़ी को क्या करें, तो यहाँ पे हमने थोड़े से तुलसी के सूखे लकड़ी लिए हैं जो हमारे घर के सच में जो है बाधा क्लेश ये सब दूर कर देते हैं। इसके धुआं मात्र से ना हमारे घर में बहुत शांति प्रतीक होता है, बहुत अच्छा लगता है और साक्षात लक्ष्मी का वास होता है। तो यहाँ पे हमने थोड़े से तुलसी के सूखे लकड़ी ले लिए हैं। अगर आपके पास पाउडर है तो पाउडर ले लीजिए, नहीं तो इस तरह से सूखे लकड़ी को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लीजिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम लेंगे शहद। शहद हमारे मतलब जीवन के लिए बहुत अच्छा होता है, यह खाने के लिए भी बहुत स्वास्थ्य होता है और ये जलाने में भी बहुत स्वास्थ्यवर्धक होता है। तो यहाँ पे हम एक चम्मच भर के लेंगे शहद। इसकी जो खुशबू होती है ना, मन को सच में एकदम लुभा देती है। तो यहाँ पे हम जो है वो लेंगे शहद। और इतना कुल सामग्री आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा मार्केट में। जो आप Dhoopbatti खरीदते हो उससे खुशबू बस केमिकल के द्वारा ही आता है। और यहाँ पे हमने चार छोटी वाली इलायची ली है, इससे भी जो इसकी खुशबू होती है ना, माता लक्ष्मी मतलब माता लक्ष्मी को बहुत ज़्यादा प्रिय है इलायची और मखाना। तो इलायची हमने डाल दिया है, इससे जो सुगंधित है ना, मन को बड़ा शांति देगा और डिप्रेशन से दूर रखेगा। अब लास्ट इंग्रेडिएंट्स हम लेंगे एक चम्मच घी, देसी घी, कोई सा भी घी ले सकते हो। अगर घी नहीं है तो यहाँ पे एक चम्मच तिल का तेल ले ले। बस ये सब सामान जो है ना सबके घरों में अवेलेबल होता है, बिल्कुल भी आपको जो है दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ख़रीदने की ज़रूरत है, सबके घरों में अवेलेबल होता है, पूजा के स्थान में, किचन में। तो बस यहाँ पे देखिए हमने इसका पाउडर बना लिया है इस तरह से। और मैं हमेशा ऐसे, अभी मैंने Sambrani Cup का भी वीडियो शेयर किया था, Dhoopbatti का भी वीडियो शेयर किया था, फूलों से भी जो Dhoopbatti बनते हैं वो भी मैंने शेयर किया था। लेकिन मैंने सोचा कि चलो एक बार फिर से आपके साथ शेयर करती हूँ जो आप आसान तरीके से बना ले। बहुत लोग मेरे इस वीडियो से पूछ रहे थे Sambrani Cup वाले वीडियो में कि आपने ये Dhoopbatti कहाँ से लिया। तो गाइस ये पंसारी के दुकान पे मिलता है, ये गाय के गोबर से बना होता है। इसमें भी हवन सामग्री ये सब डला होता है, सूखे फूल, बट आप इसमें घर के कुछ सामग्री और अलग से मिला देंगे ना तो सच में आपकी जो Dhoopbatti है ना, महंगे से महंगे Dhoopbatti मार्केट का वो फेल है। अगर आप घर पे बना के इस घर को जो है आप वातावरण के शुद्ध करना चाहते हो तो।
तो देखिए हमने यहाँ पे क्या किया, ये जो Dhoopbatti खुले वाले हैं, मैंने कई बार शेयर किया है कि ये पंसारी की दुकान पे खुला वाला मिल जाता है, बहुत सस्ता मिलता है। आप पंद्रह रुपये पाव आराम से ला सकते हो, बहुत सारा Dhoopbatti बना सकते हो। तो देखिए हमने जो पाउडर बनाया था उसमें Dhoopbatti में डाल दिया है। और इस तरह से आप साफ बेलन ले लीजिए या फिर किसी तरह आप मतलब इस तरह से आप ले लीजिए, मतलब जिसे खल्लड़ जो बोलते हैं कूटने वाला, बस उसी तरह से आप इसको मिला लीजिए और खूब अच्छे से इसको जैसे आटे का मतलब डो तैयार करते हो ना, उसी तरह आप बहुत आसानी से मिल जाता है, पूरा एकदम मतलब आटे के डो के फॉर्म में हो जाता है। तो इस तरह से आप उसको अच्छे से रगड़ रगड़ के कूट कूट के मिला लेना है। और इससे ना आप इतने सारे Dhoopbatti बना सकते हो कि एक नहीं, दो नहीं, तीन चार महीने तक चलने वाला है। और मैं हमेशा इसी तरह बना के यूज़ करती हूँ, आज तक मुझे कोई भी दुष्प्रभाव नहीं पड़ा है, बल्कि सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हुआ है। और मन में जो खुशबू का एक लहर होता है ना, सच में बहुत अच्छा लगता है, मन को बड़ा शांति देता है। मैं उम्मीद करूँगी कि आप एक बार ज़रूर ये बनाना Dhoopbatti और फिर उसके बाद कमेंट करना कि आपका ये Dhoopbatti कैसे बना। तो देखिए हमने इसको दो पार्ट में कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक पार्ट का बनाएंगे और एक पार्ट हम रख देंगे, जब भी ख़त्म हो जाएगा तब मैं बना लूँगी। तो अभी मैंने जल्दी में एक Dhoopbatti शेयर किया है, प्लीज़ उस वीडियो को देखना। मैंने सारी देसी सामग्री मिलाई है और बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, मात्र ये पाँच मिनट में बनके तैयार होता है। देखिए इस तरह से कोई जैसे आप Dhoopbatti का आकार देते हो ना, इस तरह से बना लेना। Sambrani Cup भी इसी तरह से बनता है, कोई भी उसमें कुछ नहीं होता, बस आप उसमें अलग से जैसे लौंग डाल दीजिए, गूगल डाल दीजिए और कपूर डाल दीजिए, तो आपकी पूरी तरह से वो Sambrani Cup बन गया। तो देखिए इस तरह से आप फटाफट से पाँच मिनट में जो है Dhoopbatti बनाकर तैयार कर सकते हो। और इतने सारे Dhoopbatti मेरे ख्याल से तीस रुपये को तो आपको आराम से मिलेगा, मतलब दस रुपये का पाँच Dhoopbatti होता है। मैंने खुद ख़रीदा है इसलिए मुझे जानकारी है। तो देखिए, और मैं अभी आपको जला के भी दिखाऊंगी। और ये जो बचा है ना, मैं इसको रख दूंगी, जब ख़त्म होगा फिर से बना लूँगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से गुथ गया है आटे की तरह, और ना मुझे चालने की ज़रूरत पड़ी ना छानने की ज़रूरत पड़ी, बस फटाफट से ये जो सामग्री हमने मिलाया है ना, बहुत जल्दी से ये जलता है और पूरे घर में जो इसकी धुआं बिखेरती है ना, सच में बहुत शांति की प्रतीक होती है। क्लेश, भूत, प्रेत, बाधा सब दूर रखे। और सबसे अच्छी बात ना, ये घर के वातावरण को ना सच में बहुत शुद्ध करती है। मैं उम्मीद करूँगी इसमें कोई केमिकल नहीं है, घर के बने देसी शुद्ध Dhoopbatti है, कोई केमिकल नहीं है, तो आप ज़रूर बना सकते हो। और मैं हमेशा इसको पूजा के स्थान पे यूज करती हूँ, शाम को मैं घर में पूरे घर में दिखाती हूँ। और इसकी जो धुएं की खुशबू है बहुत अच्छा लगता है, मन को बड़ा एक मतलब एक उत्साहित प्रदान करता है। तो सच में आप ज़रूर, मैं उम्मीद करूँगी कि ये Dhoopbatti आप बनाएं बिना कोई पैसे के, बिना कोई खर्चे के, बिना कोई मेहनत के। तो मैंने बहुत सारा Dhoopbatti वीडियो में शेयर किया है, प्लीज़ आप उस Dhoopbatti को देखें और, और बहुत अच्छे से ये जल जाता है। तो मैं उम्मीद करूँगी गाइस कि आप लोग जल्दी ही बनाएंगे और आपकी Dhoopbatti की जो खुशबू है ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you. और लाइक कर देना गाइस, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना और बाय बाय।